नमस्कार साथियों आपका सौगत एक और नई वीडियो में आज की इस वीडियो को टॉपिक है महात्पूर्ण सूचकांग 2023 तो इस टॉपिक से कर इंटरफर्स के जित्ते हैं मुश्ट इंपोटेंट कॉस्टर बन सकते हैं सभी को इंपोटेंट इमेजिस के साथ उनकी और इंपोटेंट पॉइंट के साथ आज की इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं तो आज का यह वीडियो होने वाला है साथियों मुश्ट इंपोटेंट अगर आप किसी भी एक्जैम की तैयारी कर रहे हैं तो इसी के साथ करते हैं आज का वीडियो स्टार्ट तो आज का हमारा फस्ट कॉस्टन है बैस्विक भूख सूचकांग 2023 में भारत का क्या इस्थान रहा है तो इसका राइट आंसर इसी 111 जो भारत का स्थान है वह 111 मा रहा है और इसको इंग्लिस में कहते हैं ग्लोबल हंड इंडेक्स 2023 नेक्स्ट कॉस्टन है बैस्विक सांती सूचकांग 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है तो इसका राइट आंसर है ए 126 भी इंपर्टेंट पॉइंट से समझते हैं भारत के जो स्थान है वह 126 भा है दो दिसमलाव 314 अंक के साथ सूचकांग में सरवाद एक तीन स्थान हम देख लेते हैं तो फस्ट पर है आइसलेंड सेकंड पर है डैनमार्क और थार्ड पर है आयरलेंड सबसे आखरी स्थान पर अफगानिस्थान 163 भा जारी करता है इंस्टिट्यूट फॉर इकोनोमिक्स एंड पीस नेक्स्ट कॉस्टन है बैस्विक लेंग अंतर स स्थान पर रहा है तो इसका राइट आंसर है डी 127 भी है इंपर्टेंट पॉइंट से समझते हैं सूच कांक में सीर्स तीन देश हैं फस्ट पर है आइसलेंड सेकंड पर है नॉर्वे और थर्ड पर है फिनलेंड जारी करता है बिश्व आर्थिक मंच नेक्स्ट कॉस्टन ह बिश्व खुसहाली सूच कांक 2023 के अनुसार दुनिया के सबसे खुसहाल देशों की सूची में कौन सा देश सीर्स स्थान पर रहा है तो इसका राइट आंसर है वी फिनलेंड इंपर्टेंट पॉइंट से समझते हैं फिनलेंड का ओसत जीवन मूल ल्यांकन स्कूर 7.804 है बल्ड हैपीनेस रैंकिंग में भारत 126 वे स्थान पर है इसमें भारत का ओसत जीवन मूल ल्यांकन स्कूर 4.036 है सबसे नीचले स्थान पर अफगानिस्तान है सूच कांक में सीर्स तीन देश यहां पर दिये गए हैं तो फर्स्ट पर है फिनलेंड सेकंड पर है डैनमार क थर्ट पर है आइसलेंड जारी करता है सस्टेनेबल डेवलोप्मेंट सॉल्यूशन नेटवर्क नेक्स्ट कॉस्टन है बैस्विक प्रतीवा रैंकिंग दो हजार तेश में भारत कि सिस्थान पर रहा है तो इसका राइट आंसर है डी 56 वे नेक्स्ट कॉस्टन है बैस्वि एंपर 10 पॉंट से समझते हैं भारत बैस्विक प्रतीश बढ़ता सूचकांक में 40 वे स्थान पर रहा है सूचकांक में सीड्स तीन देश हैं फस्ट पर है डेन्मार्ट, सेकंड पर है आइलेंड और थर्ड पर है सुजरलेंड जारी करता है इंस्टिट्यूट फॉर पर नेश्ट कॉस्टन है बिश्ब प्रेस सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है तो इसका राइट आंसर है डी 161 इंपर्टेंट से समझते हैं भारत के इसको 36 दिसम लवासाथ है सूचकांक में सीड्स तीन स्थान है फस्ट पर है नॉर्वे 95.18 के साथ और सेकंड प है ठाइड पर 89.48 के साथ आखरी स्थान उत्तर कोरिया का है नेश्ट कॉस्टन है चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा है तो इसका राइट आंसर है ए 108 वा इंपर्टेंट से समझते हैं सूचकांक में सीर्स तीन स्थान है फस्ट पर है डैनमार् सूचकांक जारी करता है बी डैम इंस्टिट्यूट नेक्स्ट कॉस्टन है बैस्बिक आतंकबाद सूचकांक 2023 के अनुसार भारत आतंकबाद से प्रभावे देशों की सूची में किस स्थान पर रहा है तो इसका राइट आंसर है ए 13 बहुत इंपर्टेंट कॉस्टन साती ह नेक्स्ट कॉस्टन है जलबायू परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है तो इसका राइट आंसर है बी आठवे चाती हो वीडियो के कंटेंट और क्वाल्ट अच्छी लग रही हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिए नेक् ग्लोबल यूनिकॉन इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है तो इसका राइट आंसर है बी तीसरे नेक्स्ट कॉस्टन है बैसविक पैंसर सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा है तो इसका राइट आंसर है ए 45 वा नेक्स्ट कॉस्टन है ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स 2023 में 108 देशों की सूचिये में भारत का क्या इस्थान रहा है तो इसका राइट आंसर है B64 next question है G1 की digital गुलबत्त सूच कांग 2023 में भारत का क्या इस्थान रहा है तो इसका राइट आंसर है D पानवा